So today we are going to explain Jai Bhim movie. ये मूवी एक ट्रू स्टोरी पर आधारित है जो कि तमिलनाडु में हुई थी एंड ये इंसिडेंट कास्ट बेसिस में हुई थी which is really heart wrenching. एक निर्दोष इंसान को सिर्फ उसके कास्ट के बेसिस पर पकड़ के उसको जेल में बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया था, बट फाइनली उसकी पत्नी के साहस की वजह से उसे इंसाफ भी मिल गया था। सो मूवी की शुरुआत होती है 1995 के तमिलनाडु के एक जेल के सीन से, जहां लोगों को कास्ट के बेसिस पे अलग किया जा रहा था। लोअर कास्ट के लोगों का कोई जुर्म हो या ना हो, उन्हें जेल में रख दिया जा रहा था और हायर कास्ट के लोगों को जेल से छोड़ दिया जा रहा था। कुछ पुलिस ऑफिसर्स बस प्रमोशन के लिए लोअर कास्ट के लोगों के ऊपर झूठा केस डालकर उन्हें जेल में और भी ज्यादा टॉर्चर करना चाहते थे। इस मूवी की इंसिडेंट प्लेस है कोनामली, तमिलनाडु के विलुपुरम डिस्ट्रिक्ट में। सो यहाँ इरुला कास्ट के राजा कन्नू रहता था, जो कि अभी खेत से चूहे पकड़ रहा था अपनी पत्नी सिंगिनी और दूसरे ट्राइब के लोगों के साथ। संगिनी और राजा कन्नू के बीच बहुत ही ज्यादा प्यार था। अब खेत के मालिक राजा कन्नू को डांटते हैं कि चूहे पकड़ने के लिए उन्होंने पूरा जमीन को खोद दिया है। एक्चुअली यहाँ राजा कन्नू को उसके कास्ट के बेसिस में ट्रीट किया जा रहा था, क्योंकि अब वो जो भी अच्छा काम करे कुछ लोग तो उसे उसके कास्ट के बेसिस में ही बुरा भला कहेंगे। अब रात में बारिश होती है एंड बारिश की वजह से राजा कन्नू का घर टूट जाता है एंड जिस वजह से बारिश का पूरा पानी उनके घर में भी चला जाता है। नेक्स्ट सीन में सरपंच के घर में सांप घुस जाता है एंड राजा कन्नू को सांप को पकड़ने के लिए बुलाया जाता है। राजा कन्नू सब जगह चेक करता है एंड उसे सरपंच की पत्नी की एक झुमका मिलता है एंड वो उसे उसे दे देता है। अब राजा कन्नू फाइनली सांप को पकड़ भी लेता है। सरपंच अब शहर जा रहा था, बट जब राजा कन्नू ऐसा कहता है कि सरपंच की वाइफ उसके गांव से है तो वो लोग उसे बहुत खरी खोटी सुनाते हैं। अब रात में माइथरा नाम की एक स्कूल टीचर राजा कन्नू जैसे लोगों को पढ़ाने आती थी। अब नेक्स्ट दिन में राजा कन्नू और, और कुछ लोग आते हैं बीडीओ के ऑफिस में कास्ट सर्टिफिकेट के लिए, बट उसकी कोई बात ना सुन के उन्हें भगा दिया जाता है। नेक्स्ट दिन में सिंगिनी अब दूसरे बच्चों को डिफरेंट टाइप्स के प्लांट्स के बारे में बता रही थी एंड माइथरा भी वहां पर थी। नेक्स्ट दिन में सिंगिनी राजा कन्नू को बताती है कि वो प्रेग्नेंट है एंड राजा कन्नू की ये दूसरी संतान होने वाली थी। पहले ही उसकी छोटी लड़की है जिसका नाम है अल्ली। राजा कन्नू बहुत ही खुश हो जाता है। अब राजा कन्नू दूसरी जगह भट्टी में काम करने जा रहा था। सिंगिनी और अपनी बेटी को घर पे रख के जा रहा था, एज वो नहीं चाहता था कि सिंगिनी प्रेग्नेंट हालत में काम करे। सिंगिनी बहुत ही दुखी थी, बट राजा कन्नू अपने परिवार को थोड़ा अच्छा लाइफ देना चाहता था, इसलिए वो बाहर काम करने जा रहा था। अब फाइनली अपनी बेटी अल्ली को हक करके राजा कन्नू आंखों में बहुत सारे सपने लेकर निकल पड़ता है भट्टी में काम करने के लिए। अब राजा कन्नू बहुत ही मन लगाकर अपने फैमिली के लिए बहुत मेहनत कर रहा था। दूसरी ओर माइथरा संगिनी जैसे लोअर कास्ट लोगों के लिए वोटर कार्ड की मांग करती है, बट माइथरा को इंसल्ट करके इनकार कर दिया जाता है वोटर कार्ड देने से। अब सरपंच के घर में चोरी हो गई थी एंड पुलिस आती है इसे इन्वेस्टिगेशन करने। सरपंच की वाइफ अपनी डाउट राजा कन्नू के ऊपर जाहिर करती है। राजा कन्नू अब भट्टी के मालिक से दो दिन का छुट्टी माँगता है अपने घर जाने के लिए, बट भट्टी के मालिक उससे छुट्टी नहीं देना चाहते हैं। अब सब इंस्पेक्टर गुरुमूर्ति को सरपंच की तरफ से प्रेशर आ रहा था चोर को पकड़ने के लिए, तो इसलिए अब सब पुलिस ऑफिसर राजा कन्नू के घर पहुंचते हैं पूछताछ करने के लिए। एंड बहुत ही बेरहम तरीके से सिंगिनी के घर में घुसकर उसे मारते मारते थाने ले जाते हैं। बट यहाँ एक और पुलिस वाला जब गुरुमूर्ति से कहता है कि सिंगिनी प्रेग्नेंट है तो उसे ऐसे नहीं ले जाना चाहिए, बट गुरुमूर्ति उसकी बात नहीं सुनकर सिंगिनी को और दूसरे लोगों को पकड़ के ले जाता है। दूसरी ओर एक्टर सूर्या, जिन्होंने इस मूवी में जस्टिस के चंद्रू का रोल निभाया है, वो दूसरे एडवोकेट्स के साथ मद्रास हाई कोर्ट में प्रोटेस्ट कर रहे थे पुलिस के अत्याचार के अगेंस्ट। तो यहाँ प्रोटेस्ट को रोकने आते हैं आईजी पेरुमलसाई। अब चंद्रू एक केस के सिलसिले में प्रोटेस्ट को पीछे छोड़कर कोर्ट पहुंचता है। एक्चुअली इस केस में पुलिस ऑफिसर ने प्रमोशन के लिए एक निर्दोष लोअर कास्ट के आदमी के ऊपर झूठा केस डालकर अरेस्ट करवा दिया था, पर चंद्रू अपने इन्वेस्टिगेशन की ताकत से ये साबित कर देता है कि वो आदमी पूरी तरह एक निर्दोष ट्राइबल है। चंद्रू समाज के लोअर कास्ट के लोग एंड उस समय चल रही पुलिस की गुंडागर्दी के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहा था। और दूसरी ओर आईजी पेरुमलसाई, जो कि अच्छे और ईमानदार पुलिस ऑफिसर थे, चंदू उन्हें पुलिस के खिलाफ प्रोटेस्ट में इनवाइट करता है। चंद्रू बहुत ही ईमानदार एडवोकेट था। अब चंद्रू से मिलने माइत्रा एंड सिंगिनी आती है। सिंगिनी अब उसके साथ हुआ अत्याचार के बारे में चंद्रू को बताती है कि कैसे गुरुमूर्ति और दूसरे पुलिस वाले उसे पकड़ ले जाते हैं सिर्फ झूठे शक की बेसिस में। उस रात को राजा कन्नू के भाई इरुटप्पन को पुलिस पकड़ के ले जाती है। अब राजा कन्नू की खोज करने पुलिस भट्टी में भी जाती है, बट राजा कन्नू वहां नहीं मिलता। दूसरी ओर चोरी के सिलसिले में संगिनी और इरुटप्पन के साथ दूसरे लोगों को टॉर्चर किया जा रहा था। एक ऑफिसर तो संगिनी को हैरास भी करता है, बस सरपंच के केस की प्रेशर अगेन गुरुमूर्ति के ऊपर आती है। इस बार एसपी उसे कॉल करता है केस की जानकारी लेने के लिए, तो गुरुमूर्ति गुस्सा होकर संगिनी के साथ और दूसरे लोगों को बहुत ही बेरहमी से पीटता है। राजा कन्नू कहाँ है ये जानने के लिए। अब राजा कन्नू की बहन पंचमा को एंड राजा कन्नू के दोस्त मौसाकुट्टी को भी पकड़ लिया जाता है। अब संगिनी के साथ और दूसरे लोगों को बाहर भेजकर इरुटप्पन, मौसाकुट्टी एंड पंचमा को भी बहुत पीटा जा रहा था। अब राजा कन्नू को सरपंच के आदमी पकड़ लेते हैं एज वो अपने घर जा रहा था, तो राजा कन्नू को पुलिस मारते मारते पुलिस स्टेशन ले जाते हैं। संगिनी राजा कन्नू को देखकर बहुत परेशान हो जाती है एंड गुरुमूर्ति के पैर पकड़ती है उसे छोड़ देने के लिए, बट दूसरा एक ऑफिसर उसे घर जाने को कहता है। अब रात को राजा कन्नू के साथ दूसरे लोगों को बहुत टॉर्चर किया जाता है। राजा कन्नू की आंखों में मिर्च डाल दिया जाता है। अब एक बहुत ही घिनौना इंसिडेंट होता है। राजा कन्नू, मौसाकुट्टी एंड इरुटप्पन के सामने पंचमा के कपड़े खोल दिया जाता है। सिंगिनी चंद्रू से कहती है कि इस इंसिडेंट के बाद पंचमा ने सुसाइड कर लिया था एंड पूरे चार दिन लगे थे उसे बचाने के लिए। अब अगले दिन सिंगिनी राजा कन्नू के लिए खाना लेकर आती है, लेकिन राजा कन्नू को उल्टा लटकते देख सिंगिनी जोर से चिल्लाती है।
एंड रोने लगती है तो दूसरे पुलिस वाले उसे बाहर निकाल देते हैं। राजा कन्नू की हालत मार मार के बहुत ही खराब कर दिया गया था। इरुटप्पन कहता है कि उन्हें इस चोरी का झूठ अपने सर पर ले लेना चाहिए, एज वो इस टॉर्चर को और सहन नहीं कर सकते थे। पर राजा कन्नू कहता है कि जख्म तो मिट जाएंगे पर जो कलंक लगा है वो कैसे मिटेगा। अब सिंगिनी पुलिस वालों को कर्स करने लगती है तो इस गुस्से में अगेन गुरुमूर्ति राजा कन्नू को अंदर मारने ले जाता है। इस पुलिस स्टेशन में एक पुलिस वाला थोड़ा अच्छा था, इसलिए वो सिंगिनी को गांव के किसी बड़े आदमी से बात करने को कहती है ताकि वो राजा कन्नू को निकाल सके। अब संगिनी सरपंच के पास जाती है बट सरपंच उसे बुरा भला बोलकर उसकी जाति को लेकर उसे इंसल्ट करके भगा देता है। अब रात को संगिनी को एक पुलिस ऑफिसर आके कहता है कि राजा कन्नू, इरुटप्पन एंड मोसाकुट्टी भाग गए हैं। तो संगिनी इस खबर की जांच करने पुलिस स्टेशन जाती है बट पुलिस वाले उसे भगा देते हैं। Then Maitra की मदद से वो चंद्रू से मिलती है। माइत्रा पुलिस की इंक्वायरी रिपोर्ट चंद्रू को देती है जिसमें लिखा था कि 4 जून 1995 की रात में दस बज के पचपन मिनट में राजा कन्नू, मौसाकुट्टी, इरुटप्पन भाग गए थे एंड पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक उन्होंने गहने बेच दिए थे एंड 4 जून की रात को भागकर एक डॉक्टर को दिखाकर then medical shop से मेडिसिन लेकर वो एक ट्रक से भाग गए थे। ये केस चंद्रू को बहुत ही परेशान करता है क्योंकि सारे सबूत राजा कन्नू के खिलाफ थे। अब बहुत रिसर्च करने के बाद चंद्रू उन्हें कहता है कि वो कोर्ट में जो पिटीशन देंगे वो हेबस कॉर्पस होगा, which means कोई भी अनलॉफुली किसी को अरेस्ट नहीं कर सकता एंड अगर ऐसा होता है तो हेबस कॉर्पस के माध्यम से वो उन्हें कोर्ट में प्रोड्यूस करने से मजबूर कर सकता है। अब चंद्र पिटीशन में संगिनी को साइन करने कहता है बट संगिनी इलिटरेट थी, that's why वो उसका थंब इम्प्रेशन ले देता है। अब चंद्रू कहता है कि ये केस बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, that's why उन्हें तैयार रहना होगा because ये लड़ाई आसान नहीं होने वाली थी। अब चंद्रू एंड संगिनी कोर्ट पहुंचते हैं। चंद्रू अब ये पिटीशन कोर्ट के सामने पेश करता है एंड कोर्ट ये पिटीशन मान के सभी को जो इन केस में इन्वॉल्व है उन्हें नोटिस भेजने को कहती है। अब अगेन कोर्ट में चंद्र पुलिस की रिपोर्ट के खिलाफ सवाल उठाता है एंड रिपोर्ट को क्रॉस एग्जामिन के लिए कहता है, तो जज ये मानना नहीं चाहती थी। चंद्रू केरला के कोर्ट में राजन नाम के एक स्टूडेंट का हेबियस कॉर्पस का केस का एग्जाम्पल देता है, तो कोर्ट क्रॉस एग्जामिन के लिए मंजूरी दे देती है। अब चंद्रू इस केस को इन्वेस्टिगेशन करने लगता है। अब एक हियरिंग डेट में मद्रास हाई कोर्ट में पहली बार हेबियस कॉर्पस की केस के लिए एक विटनेस स्टैंड मंगाया जाता है जो सबको हैरान भी कर देता है। हियरिंग डेट में एक डॉक्टर से पूछताछ किया जा रहा था जिसने राजा कन्नू और उसके साथियों का इलाज किया था। अब कोर्ट में ये साबित होता है कि ये डॉक्टर की डिग्री नकली है, बट ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं था एज दूसरे विटनेसेस भी थे जिन्होंने दावा किया था कि उन्होंने राजा कन्नू और दूसरे लोगों को देखा था। चंद्रू इंक्वायरी ऑफिसर बादसन को कटघरे में बुलाता है। अब चंद्रू ये बात साबित कर देता है कि रिपोर्ट में गड़बड़ है एज पुलिस स्टेशन से मेडिकल शॉप 3 किलोमीटर राइट में एंड डॉक्टर की क्लिनिक 2 किलोमीटर लेफ्ट में है।
विच मीन्स क्लिनिक के डॉक्टर को दिखाकर राजा कन्नू को पुलिस स्टेशन को क्रॉस करके अगेन मेडिकल शॉप में जाना पड़ता। सो, इस बात से ये साबित होती है कि वाटसन ने वो रिपोर्ट नहीं बनाया था एंड अपने फेलो ऑफिसर्स को बचाने के लिए उसने बस रिपोर्ट में साइन कर दिया था, जिस वजह से कोर्ट से उसको डांट पड़ती है। एंड ये बात भी साबित होती है कि सारे सबूत फर्जी है एंड संगिनी की पिटिशन को पूरी तरह मान लिया जाता है। अब दूसरे पुलिस ऑफिसर्स एंड हारा हुआ सरकारी एडवोकेट एम राम मोहन के पास आते हैं एंड वो भी एक सीनियर गवर्नमेंट एडवोकेट था जो उन पर बहुत गुस्सा करता है इस केस की वजह से एंड वो ये केस अपने हाथों में ले लेता है। संगिनी के ऊपर केस को वापस लेने के लिए प्रेशर आता है। अब संगिनी चंद्रू को कॉल करने का वेट कर रही थी, बट एक पुलिस ऑफिसर आके उसे कहता है कि दरोगा उसे बुला रहे हैं, तो संगिनी जाने से इनकार कर देती है। तो वो पुलिस इंस्पेक्टर अली को उठा ले जाता है। देन संगिनी को पुलिस स्टेशन आना पड़ता है। अब संगिनी पुलिस स्टेशन आती है एंड गुरुमूर्ति उसे थप्पड़ मारता है एंड कहता है इस केस को वापस ले ले, बट तभी डीजीपी गुरुमूर्ति को कॉल करता है एंड संगिनी को सम्मान के साथ घर छोड़ने को कहता है। एक्चुअली अली को उठा के जाने के बाद चंद्रू का कॉल आया था। संगिनी उसे सब कुछ बता देती है एंड चंद्रू की वजह से डीजीपी गुरुमूर्ति को कॉल करता है, बट संगिनी पुलिस जीप में ना जाकर बस में चढ़कर चल के अपने घर पहुंचती है एंड पुलिस वाले उसके पीछे पीछे डर के मारे जा रहे थे। अब नेक्स्ट हियरिंग डेट में एडवोकेट राम मोहन कोर्ट में आता है। राम मोहन कोर्ट में राइस मिल के मालिक वरदराजन को एज अ विटनेस प्रेजेंट करता है। वरदराजन कोर्ट में कहता है कि इरुटप्पन ने उसे कॉल किया था एंड कहा था कि वो पुलिस कस्टडी से भाग गए हैं एंड वो मामला ठंडा होने के बाद ही वो वापस आएंगे। एंड राजवर्धन ने ये खबर राजा कन्नू इरुटप्पन एंड मोसाकुट्टी के परिवार को भी बता दिया था। ये जानकर चंद्रू बहुत ही सरप्राइज होता है एंड इस खबर को राममोहन बड़ा करके केस को डिसमिस करने का मांग करता है, पर चंद्रू और टाइम मांगता है क्रॉस एग्जामिन के लिए एंड कोर्ट ये मान लेता है। चंद्रू इस खबर को जानकर संगिनी के ऊपर बहुत गुस्सा होता है, बट माइत्रा उसे बताती है कि उसने ही संगिनी को सच बताने से उसे रोका था। चंद्रू केस नहीं लड़ना चाहता है तो माइत्रा उसे कहती है कि इरुटप्पन को नंबर्स का कोई ज्ञान ही नहीं है, तो वो एसटीडी कोड डालकर कैसे बरदराजन को कॉल कर सकता है। तो अब चंद्रू बरदराजन की कॉल लिस्ट से एक एक करके सब नंबर्स को चेक करता है तो उसे एक केरला का एसटीडी बूथ का नंबर मिलता है। तो अब चंद्रू, सिंगिनी और माइत्रा केरला में उस एसटीडी बूथ में जाते हैं। अब केरला जाके वो लोग एसटीडी बूथ के मालिक से पूछताछ करते हैं। सिंगिनी चंद्रू से कहती है कि वो अफसोस करती है कि वो उसे उसकी फीस नहीं दे सकती। अब नेक्स्ट हियरिंग डेट में चंद्रू उस एसटीडी बूथ के मालिक राजेश को एज अ विटनेस प्रेजेंट करता है।
राजेश सबको बताता है कि फ़ोन बूथ में एक साथ तीन लोग घुस जाने की वजह से वो जब फ़ोन बूथ के पास आता है तो गुरुमूर्ति का एक ऑफिसर उसे रोकता है एंड वो कोर्ट में गुरुमूर्ति और दूसरे पुलिस ऑफिसर्स को पहचान भी लेता है। अब गुरुमूर्ति को कटघरे में बुलाया जाता है तो अब गुरुमूर्ति कबूल कर लेता है कि उसने ही इरुटप्पन बन के राइस मिल के मालिक वरदराजन को कॉल किया था। अब चंद्रू इस केस की सीबीआई जांच मांग करता है तो आईजी पेरुमलसाई को इस केस की इन्वेस्टिगेशन की जिम्मेदारी दिया जाता है। राम मोहन बहुत ही परेशान हो जाता है। अब चंद्रू आईजी को केस फाइल देने जाता है एंड उन्हें कुछ ऐसे लोगों से मिलाता है जिन्होंने लोअर कास्ट में होने के लिए पुलिस का बेवजह टॉर्चर सहन किया था। वो सब लोग पेरुमल को उनके सारे एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। ये सब इंसिडेंट को सुनकर पेरुमल साई को बहुत बुरा लगता है। अब वो सिंगनी के घर में पुलिस स्टेशन में आते हैं इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। अब सारे पुलिस वाले आईजी को सारी बात बताते हैं एंड पंचमा का इंसिडेंट के लिए वो उस पुलिस ऑफिसर्स को फर्स्ट कार्ड लगाते हैं। अब डिस्ट्रिक्ट के सारे जेल में छानबीन होती है। अब तमिलनाडु के एक बॉर्डर के पुलिस स्टेशन में इन्वेस्टिगेशन करने से एक एक्सीडेंट का पता चलता है, लेकिन मरने वाला कौन था ये पता नहीं चल पाता। अब पौंडीचेरी के एक फॉरेंसिक ऑफिसर आते हैं उस एक्सीडेंट का बॉडी का फिंगरप्रिंट्स फुटप्रिंट्स लेकर। उसके पास एक्सीडेंट प्लेस की फोटोज भी थी जो माइत्रा भी देखती है एंड शॉकिंगली एक्सीडेंट राजा कन्नू का हुआ था। अब राजा कन्नू का श्राद्ध क्रिया किया जाता है। सिंगिनी पूरी तरह टूट चुकी थी and this scene will also make you feel bad for Singini. अब राम मोहन को गुरुमूर्ति सच बताता है कि पुलिस कस्टडी में बहुत टॉर्चर करने की वजह से राजा कन्नू की मौत हुई थी एंड उसी रात को ही वो उसकी डेड बॉडी को छुपाने के लिए उसे हाईवे पर फेंक कर आए थे एंड उन्होंने ही सारे झूठे सबूतों को सजाया था। अब राम मोहन इस सच को सुनकर उल्टा उन्हें ही बचाने के लिए उनका साथ देता है। अब राम मोहन कोर्ट में कहता है कि चुराए हुए पैसे लेकर इरुटप्पन और मोसाकुट्टी फरार हो गए हैं एंड that's why इस केस को डिसमिस कर दिया जाना चाहिए। अब चंद्रू अपने सबूतों के आधार से कोर्ट से और भी ज़्यादा समय मांग लेता है। अब राजा कन्नू की मौत के लिए प्रोटेस्ट किया जा रहा था। चंद्रू संगिनी से कहती है कि राजा कन्नू के साथ जो हुआ है वो उसे रोक तो नहीं पाए बट बट किसी और के साथ ये नहीं होना चाहिए, इसलिए उन्हें लड़ना पड़ेगा। अब केस और भी ज़्यादा क्रिटिकल हो जाता है एंड आईजी को एक सुनार बताता है कि सरपंच के घर में जिन्होंने चोरी की थी वो उन्हें जानता था। अब चंद्रू आईजी को कहता है कि उसे पूरा यकीन है कि इरुटप्पन को जोर करके राइस मिल के मालिक से फोन में बात कराया गया था। चंद्रू बताता है कि फोन बूथ उरुमल्लाई में है एंड गुरुमूर्ति ने उरुमल्लाई के पुलिस स्टेशन में तीन साल काम किया था। अब माइत्रा को उरुमल्लाई के जेल में ले जाया जाता है एंड चंद्रू पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर से बात करता है। एज राजा कन्नू के पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में लिखा था कि उसकी मौत उसकी चेस्ट की हड्डी टूटने की वजह से हुई थी। चंद्रू डॉक्टर से रिक्वेस्ट करता है कि अगर डॉक्टर सोचकर कुछ बताए तो वो इस केस को लॉकअप डेथ साबित कर सकते हैं एंड राजा कन्नू को इंसाफ दिला सकते हैं। अब डीजीपी सिंगिनी को पैसे का लालच देकर केस को वापस लेने कहता है, बट सिंगिनी ये नहीं मानती।
अब माइत्रा को मोसाकुट्टी एंड इरुटप्पन उरुमल्लाई के जेल में मिल जाता है। अब डॉक्टर चंद्र से कहता है कि वो सही था, राजा कन्नू की मौत नेचुरल नहीं थी, ये एक मर्डर था। अब नेक्स्ट डे हियरिंग डेट में सब कुछ साबित होने वाला था। मोसाकुट्टी सारी सच्चाई जज को बताता है कैसे गुरुमूर्ति ने राजा कन्नू को टॉर्चर किया था एंड कंटिन्यूअसली राजा कन्नू के चेस्ट पर लात मारा था, बट लास्ट मोमेंट तक भी राजा कन्नू कहता रहा कि उसने चोरी नहीं की है एंड गुरुमूर्ति के लास्ट किक से ही राजा कन्नू की मौत हो जाती है। अब मोसाकुट्टी कहता है कि इरुटप्पन एंड राजा कन्नू दोनों ही बेहोश पड़े थे एंड इरुटप्पन की आंख में मिर्च डालने से इरुटप्पन तो जाग जाता है, बट राजा कन्नू के आंखों में मिर्च डालने से वो नहीं जागता। एंड इंस्पेक्टर वीरास्वामी मोसाकुट्टी एंड इरुटप्पन को एक रूम में बंद कर देते हैं एंड राजा कन्नू की मौत कंफर्म होने से उसे ठिकाने लगा देते हैं। अब डॉक्टर को विटनेस बॉक्स में बुलाया जाता है एंड डॉक्टर जब ये मिर्च पाउडर वाली बात कंफर्म कर देता है तो ये साबित हो जाता है कि राजा कन्नू की मौत लॉकअप में ही हुई थी। अब आईजी ये रिवील करता है कि चोरी रवि नाम के एक चोर ने किया था, ना कि राजा कन्नू ने। पुलिस ये जानती थी, फिर भी उन्होंने गुनहगार से पैसा लेकर राजा कन्नू को फंसाया था। फिर भी राममोहन कहता रहता है कि राजा कन्नू की मौत लॉकअप में हुई थी, इसकी कोई सबूत नहीं है। बट चंद्रू कहता है कि एक्सीडेंट प्लेस में मिले पुलिस के जीप के निशान, फुटप्रिंट्स जो कि गुरुमूर्ति एंड दूसरे ऑफिसर्स के थे, ये मैच हो गया है। अब राजा कन्नू की मौत को फाइनली कोर्ट मर्डर मान लेता है एंड गुरुमूर्ति के साथ दूसरे ऑफिसर्स को पनिश करता है। सिंगिनी को तीन लाख का कॉम्पनसेशन एंड इरुटप्पन एंड मोसाकुट्टी को दो लाख का कॉम्पनसेशन मिलता है एंड उसके साथ सिंगिनी को 1200 स्क्वायर फीट की ज़मीन दी जाती है। सो फाइनली राजा कन्नू को इंसाफ मिल चुका था एंड ये मूवी यहाँ एंड हो जाती है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड कमेंट पे बताएं आप कौन सी एक्सप्लेनेशन नेक्स्ट देखना चाहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।